आमिर खान अपनी बेस्ट फिल्म्स के लिए हमेशा से ही जाने जाते हैं इस्पैशली अगर बात करें उनके हिट बायोपिक फिल्म दंगल की तो इस फिल्म में महावीर फुगात का रोल प्ले करने के बाद आमिर ने ये प्रूफ कर दिया था कि वाकई में यूँ ही उने Mr. Perfectionist का टाइटल नहीं मिला है और आप जल्द ही आमिर खान को देख पाएंगे एक और नई बायोपिक में जी हां sources की मारे तो आमिर खान आपको करन जोहर की फिल्म ओशो में सेंट ओशो का रोल प्ले करते नजर आ सकते हैं लेकिन जानकारी के बता दें इस फिल्म को करन जोहर नहीं बलकि डिरेक्टर शाकुन बत्रा डिरेक्ट करने वाले हैं जिन्नों ने कपूरे इंस जैसी हिट फिल्म बनाई थी And according to sources आमिर खान is very excited with the script that has come his way तो वहीं अगर बात करें Thugs of Hindustan के प्रमोशन की तो आमिर आपको इस फिल्म के प्रमोशन में कुछ अलग अफ्तार में नजर आ सकते हैं इसकी वज़े से आपको ज्यादा हैरान होने के जरूरत नहीं क्यूंकि इस समय आमिर अपनी नेक्स बायोपिक के रिए अभी से काफी ज्यादा मेहनत कर रही हैं और अब यह देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि आमिर की नई बायोपिक में कैसे अफ्तार में आपको शॉक करते हैं नेक्स्ट नाई लाइफ नीजरूम के रिपोर्ट